दिखाते हैं जा प्रदानमंत्री मूधी डिजिल पेमेंट सेलीशन को लांच कर रहे हैं, ए रूपी को लांच कर रहे हैं इस वक्त पीए मूधी वितरण प्रणाली के सरली करण के साथ साथ नियूनतम प्रशासने कलागत इ रूपी सरकारी योजनाओं का लांच जन सामाने तक पहुँचाने के दिशा में एक क्रांतिकारी पहल है इ रूपी का उप्योग लोग कल्याण हेतू सरकार द्वारा चलाई जा रहे विभिन योजना जिसके तहट निश्चित उद्देश्य की पूर्ती के लिए भूगतान या अनुदान दिया जाता है को सुगमता पूर्वक लागू करने के लिए किया जा सकता है इसका उप्योग निजी संगठनों या किसी व्यक्ति द्वारा लोगों को किसी विशेश प्रायोजन के तहट लाब देने हेतू भी किया जा सकता है इस दिशा में स्वास्थय और परिवार कल्यान मंत्रालय और राश्ट्रिय स्वास्थय प्राधिकरण के सहयोग से कॉर्परेट्स द्वारा निजी कोविट टीका करण के इंद्र पर टीका करण के भूगतान के लिए ई रुपी के पहले उप्योग का आज शुभारम माननि माननिय प्रधानमंत्री जी के कर कमलों से हो रहा है सच मुझ ई रुपी डिजिटल भारत की ओर एक बहुत ही मजबूत कदम है अब माननिय प्रधानमंत्री जी की अनुमती से ई रुपी का कोविट-19 वैक्सिनेशन के लिए शुभारम करेंगे आएए हम आपको ले चलते हैं वैक्सिनेशन सेंटर पर हम जुड़े हैं मुंबई के एक प्राइवट वैक्सिनेशन सेंटर से जहां लाभारती आज पहली बार इस ई रुपी वाउचर से कोविट-19 वैक्सिन के लिए भुक्तान करेंगे हमारी पहली लाभारती अब वैक्सिनेशन काउंटर पर पहुच गई है और वो हॉस्पिरल के करमचारी को अपने मोबाइल में मिले ए रुपी वाउचर को दिखा रही है अब हम देख रहे हैं कि हॉस्पिल के करमचारी क्यू आर कोड के रूप में मिले ए रूपी वाउचर को स्कैन कर रहे हैं स्कैन करते ही लाभारती के पास एक वेरिफिकेशन कोड आ जाता है यह वेरिफिकेशन कोड लाभारती हॉस्पिल के करमचारी को बताती है वेरिफिकेशन कोड एंटर करते ही E-Rupee voucher redeem हो गया है और इस तरह उसके वैक्सीन का भुगतान E-Rupee के माध्यम से सफल हो जाता है अब लाभारती COVID-19 वैक्सीन लगवाने जा रही है जैसा कि हम सब ने देखा E-Rupee के माध्यम से वैक्सीन का भुगतान मात्र कुछ ही मिनट में बिलकुल cashless, contactless और सुगमता पूर्वक हुआ जैसा कि ठाँ जैसे वैक्सीन का भुगतान माध्यम से जेखाश एम से उब लाभाना डुगतान का भुगतान गया तक है इसा जाए उल्छ खवाम से जाए ऐसे जाए स्वार कैना fitness प्सक्वार्ण मात्र का पुगतान पस्वाल से बिलकाना खा़िक्स